काशी चलना होगा, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वहां संबूधित कर रहे हैं, एक बार सुन लेते हूं हम पहली बार बनारस आयल है काशी के जनता जनार्दन के हमार प्रनाम बाबा विश्वनात और मा गंगा के आसिरवात से काशी वाशियों के असीम स्ने से मुझे तीसरी बार देश का प्रधान सेवक बनने का सवभाग्यम मिला है काशी के लोगों ने मुझे लगातार तीसरी बार अपना प्रतिनिती चून कर धन्य कर दिया है अब तो मा गंगा ने भी जैसे मुझे गोद ले लिया है मैं यही का हो गया हूँ इतनी गर्मी के बावजोद आप सभी यहाँ बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए और आपकी यह तपस्या देख करके सूर्य देवता भी थोड़ा थंड़क बर्थाने लग गया मैं आपका अभारी हूँ मैं आपका रणी हूँ साथियों भारत में अठारवी लोगसभा के लिए हुआ यह चुनाव भारत के लोगतंत्र की विशालता को भारत के लोगतंत्र के सामर्थ को भारत के लोगतंत्र की व्यापकता को भारत के लोग संत्र की जड़ों की गहराई को दुनिया के सामने पुरे सामर्थ के साथ प्रस्तुत करता है इस चुनाव में देश के 64 करोड से जादा लोगों ने मतदान किया पूरी दुनिया में इस से बड़ा चुनाव कहीं और नहीं होता है जहां इतनी बड़ी संख्या में लोग वोटिंग में हिस्सा लेते हैं अभी मैं जी सेवन की बैटरक में हिस्सा लेने के लिए इटली गया था जी सेवन के सारे देशों के सारे मतदाताओं को मिला दे तो भी भारत के वोटर्स की संख्या उनसे डेड़ गुना जादा है यूरोप के तमाम देशों को जोड़ दे यूरोपियन यूनियन के सारे मतदाताओं को जोड़ दे तो भी भारत के वोटर्स की संख्या उनसे डेड़ गुना जादा है इस चुनाव में 31 करोड से जादा महिला उन्हें हिस्सा लिया है ये एक देश में महिला वोटर्स की संख्या के हिसाब से पूरी दुनिया में सबसे जादा है ये संख्या अमेरिका की पूरी आबादी के आस्पाव है भारत के लोगतंत्र की यही खुपसूर्ती यही ताकत पूरी दुनिया को आकर्शिद भी करती है प्रभावित भी करती है मैं बनारस के हर मतदाता का भी लोगतंत्र के इकुपसव को सफल बनाने के लिए आभार यक्त करता है यह बनारस के लोगों के लिए भी गर्व की बात है काशी के लोगों ने तो फिर्फ MP नहीं बलकि तीसरी बार PM भी चुना है इसलिए आप लोगों को तो डेबल बधाई साथियों इस चुनाव में देश के लोगों ने जो जनादेश दिया है वो वाक कई अभुत्पुर्वा है इस जनादेश ने एक नया इतिहास रचा है दुनिया के लोगतांत्रिक देशों में ऐसा बहुत कम ही देखा गया है कि कोई चुनी हुई सरकार लगातार तीसरी बार वापसी करे लेकिन इस बार भारत की जनता ने ये भी करके दिखाया है ऐसा भारत में साट साल पहले हुआ था तब से भारत में किसी सरकार ने इस तरह हैट्रिक नहीं लगाई थी आपने ये सवभाग्य हमें दिया अपने सेवक मोधी को दिया भारत जैसे देश में जहां युवा आकांचा इतनी बड़ी है जहां जनता के अथा सपने है वहां लोग अगर किसी सरकार को दस साल के काम के बार फिर सेवा का आउसर देते हैं को ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी विक्विक्तरी है बहुत बड़ा विजय है और बहुत बड़ा विश्वास है आपका ये विश्वास मेरी बहुत बड़ी पूंजी है आपका ये विश्वास मुझे लगातार आपकी सेवा के लिए देश को नई उंचाई पर पहुँचाने के लिए कड़ी मेहनत करने की प्रेरना देता है मैं दिन रात ऐसे ही मेहनत करूंगा आपके सपनों को पुरा करने के लिए आपके संकल्पों को पुरा करने के लिए मैं हर प्रेयास करूंगा